दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के तमाम बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। बड़ी खबर 16 जून से बिहार में शुरू होगा अनलॉक टू, मिलेगी और बड़ी छूट, सीएम नीतीश ने दिए संकेत। जी हां, बिहार में अनलॉक टू की शुरुआत 16 जून से हो रही है। 15 जून की रात 12 बजे तक अनलॉक वन प्रभावी रहेगा। इससे पहले अनलॉक टू में दी जाने वाली छूट पर व्यापक विमर्श जारी है। अनलॉक वन की भी समीक्षा हो रही है। सीएम नीतीश कुमार खुद कई जगह पर घूम कर देखेंगे कि आम लोग अनलॉक वन के गाइडलाइन का पूरी तरह पालन कर रहे हैं या नहीं। इस बार अनलॉक टू में कई छूटें मिलने की संभावना है। सूत्रों के अनुसार अनलॉक टू में धार्मिक स्थलों को छूट दी जा सकती है। इसके अलावा रेस्टोरेंट को भी 25 से 50 फीसदी लोगों के साथ सर्व करने की छूट दी जा सकती है। शादी विवाह में शामिल होने वाले लोगों की संख्या भी 20 से बढ़ाकर 50 की जा सकती है। संभावना है कि नया आदेश 15 दिनों के लिए प्रभावी रहेगा। इसके अलावा सभी तरह के दुकानों व प्रतिष्ठानों को रोज एक समय सीमा तक दुकान खोलने की छूट मिल सकती है। मॉर्निंग वॉक और बच्चों के खेल मनोरंजन के लिए पार्क खुल सकते हैं। शादी विवाह श्राद्ध में बीस से अधिक लोगों के शामिल होने की छूट मिल सकती है। और फिर स्कूल को फिलहाल बंद ही रखा जाएगा। जुलाई में स्कूल शुरू करने का फैसला लिया जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में कब खुलेंगे स्कूल, शिक्षा मंत्री ने दिया ये जवाब। जी हां, बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने टाइम्स ऑफ इंडिया के साथ खास बातचीत में कहा है कि मौजूदा रुझान जारी रहा तो जुलाई से स्कूलों में कक्षाएं शुरू हो सकती है। हालांकि इस दौरान स्कूलों को कोविड सुरक्षा प्रोटोकॉल का कड़ाई से पालन करना होगा। उन्होंने आगे कहा कि कोरोना महामारी के कारण कक्षाओं के नुकसान की भरपाई के लिए राज्य सरकार जल्द ही विशेष उपाय शुरू करेगी। उन्होंने कहा कि जब स्कूल फिर से खुलेंगे तो नियमित कक्षाएं शुरू होने से पहले छात्रों की मदद के लिए कुछ क्रैश कोर्स आयोजित किए जाएंगे। साथ ही उन्होंने आगे कहा कि शिक्षा का ऑनलाइन तरीका सामान्य कक्षा शिक्षण की जगह नहीं ले सकता है। आज भी बड़ी संख्या में छात्रों के पास स्मार्टफोन या टैबलेट नहीं है, इसके चलते तब तक इसका फायदा नहीं पहुंच पाया है। बड़ी खबर, बिहार के सात जिलों में वज्रपात और बारिश की संभावना। जी हां, मौसम विभाग ने बिहार के सात जिलों के लिए तत्कालिक अलर्ट जारी किया है। मौसम विज्ञान केंद्र पटना ने बिहार के जमुई, नवादा, गया, लखीसराय, गोपालगंज, पश्चिम चंपारण, मुंगेर के लिए अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार बिहार के तीन जिलों में आने वाले अगले अड़तालीस घंटों के दौरान मध्यम मेघ गर्जन, वज्रपात के साथ बारिश की संभावना है। बिहार के इन सात जिलों में तेज हवा करीब तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलने की संभावना है। मौसम विभाग ने लोगों को आकाशीय बिजली से बचने की सलाह दी है। साथ ही इन जिलों में बारिश और मेघ गर्जन के दौरान घर से न निकलने की सलाह भी दी गई है।
अगली बड़ी खबर, वैक्सीन लेना पहले से होगा अब आसान, ऑन स्पॉट रजिस्ट्रेशन के बाद तुरंत लगेगा टीका। जी हां, राजधानी पटना में टीके का टोटा खत्म करते हुए जिला प्रशासन ने अब बड़ा फैसला किया है। जिला प्रशासन ने फैसला किया है कि अब पटना के सभी टीकाकरण केंद्रों पर ऑन स्पॉट रजिस्ट्रेशन के बाद वैक्सीन की सुविधा उपलब्ध होगी। अगले दो दिनों में सभी टीकाकरण केंद्रों पर यह व्यवस्था लागू कर दी जाएगी। फिलहाल पटना के पाँच टीकाकरण केंद्रों पर ही यह सुविधा उपलब्ध है, लेकिन आगे आने वाले दिनों में राजधानी के पैंतीस वैक्सीनेशन सेंटर पर यह व्यवस्था शुरू हो जाएगी। बड़ी खबर, बिहार में अब रेस्टोरेंट और मिठाई दुकानदारों को बिल पर लिखना होगा F S S A I licence number, अक्टूबर से नियम लागू। जी हां, राज्य में रेस्टोरेंट और मिठाई दुकानदार वालों के साथ ही अन्य तरह के खुदरा कारोबारियों को अपने ग्राहकों को दिए जाने वाले बिल पर एफ एस एस ए आई का लाइसेंस नंबर लिखना होगा। Food safety and standard authority of India अक्टूबर से खाद्य का कारोबार करने वालों के लिए यह नियम लागू करने जा रहा है। नए नियम से ग्राहकों को यह होगा कि खाद्य पदार्थों में किसी तरह की गड़बड़ी की शिकायत करने में उन्हें आसानी हो जाएगी। जानकारी के अनुसार बहुत सी शिकायतों का निपटारा केवल इसीलिए नहीं हो पाता या देरी होती है क्योंकि शिकायत के साथ एस एस ए आई द्वारा आवंटित लाइसेंस नंबर नहीं लिखा होता था। अगली बड़ी खबर, बिहार में बिजली बिल जानना हुआ आसान, बस इस नंबर पर मिस कॉल करके जाने अपना बिजली बिल। जी हाँ, अगर आपके घर में बिजली का कनेक्शन हो और आपको टाइम पर बिजली बिल नहीं मिल पाता है तो आपके लिए परेशानी दूर होने वाला एक खबर है।
क्योंकि
बिहार सरकार के South Bihar power distribution company limited, North Bihar power distribution company limited ने उपभोक्ताओं की सुविधा के लिए एसएमएस बिल सेवा की शुरुआत की है, जिसमें लोग मोबाइल से बिजली विभाग को मिस कॉल कर अपना बिजली का बिल जान सकेंगे।
और ने
बिजली बिल आपके स्मार्टफोन पर मिल जाएगा। आपको इसके लिए seven triple six double zero double eight double three number पर कॉल करना होगा।
इस मिस
इसके बाद मोबाइल पर लिंक आएगा, इस पर क्लिक करेंगे तो बिजली बिल आपका उपलब्ध हो जाएगा। राज्य भर के डेढ़ करोड़ उपभोक्ताओं को इस योजना का लाभ मिल सकेगा। इससे उपभोक्ताओं को राहत मिली है। खबर 26 जून को देश भर के राजभवन का घेराव करेंगे किसान, काले झंडे दिखाने की तैयारी। जी हां, देश में तीनों कृषि कानून के खिलाफ किसानों का विरोध प्रदर्शन जारी है। इसी बीच एक बार फिर से किसान आंदोलन को तेज करने की कवायद की जा रही है। इसको लेकर किसान 26 जून को देश भर के राजभवन पर विरोध प्रदर्शन करने जा रहे हैं। किसानों की तरफ से ऐलान किया गया है कि 26 जून को देश के सभी राज्यपाल के घर के बाहर धरना प्रदर्शन आयोजित किया जाएगा। संयुक्त किसान मोर्चा से जुड़े सभी किसान छब्बीस जून को देश भर में राजभवन के बाहर प्रदर्शन करेंगे और इस दिन को खेती बचाओ लोकतंत्र बचाओ दिवस के रूप में मनाएंगे। बड़ी खबर, राज्य भर के डॉक्टर चार घंटे बंद करेंगे ओपीडी सेवा, 18 जून को बाबा रामदेव के खिलाफ देशव्यापी विरोध। जी हां, देश भर के डॉक्टर के साथ साथ बिहार के डॉक्टर भी 18 जून को चार घंटे के लिए ओपीडी सेवा बंद करेंगे। दरअसल योग गुरु बाबा रामदेव की तरफ से एलोपैथी के खिलाफ की गई टिप्पणियों के विरोध में डॉक्टरों ने चार घंटे तक ओपीडी सेवा बंद करने का फैसला किया है। डॉक्टर बाबा रामदेव के खिलाफ विरोध जता रहे हैं। आपको बता दें कि 18 जून की सुबह साढ़े आठ बजे से लेकर दोपहर साढ़े बारह बजे तक के सभी एलोपैथिक डॉक्टर ओपीडी सेवा नहीं देंगे। खबर, केंद्र सरकार ने प्राइवेट अस्पतालों के लिए तय किए वैक्सीन के दाम, रूसी स्पुतनिक वी से महंगी है देसी कोवैक्सीन। जी हाँ, केंद्र सरकार ने प्राइवेट अस्पतालों के लिए कोरोना वैक्सीन के अधिकतम दाम तय कर दिया है। अगर आप किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में कोविशील्ड लेते हैं तो आपको सात सौ अस्सी रुपये देने होंगे। इसके अलावा कोवैक्सीन के लिए चौदह सौ दस और रूसी वैक्सीन स्पुतनिक वी के लिए ग्यारह सौ पैंतालीस रुपये खर्च करने होंगे। आपको बता दें कि इसमें प्रतिशत जीएसटी के साथ साथ डेढ़ सौ रुपये का सर्विस चार्ज भी लगेगा। इसके साथ ही आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वैक्सीन निर्माताओं द्वारा वर्तमान में घोषित कीमतों के आधार पर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने निजी अस्पतालों के लिए वैक्सीन के दाम तय किए हैं। बड़ी खबर, बिहार के शहरी निकायों में बम्पर वैकेंसी, आउटसोर्सिंग पर बहाल किए जाएंगे कर्मचारी। जी हां, बिहार के 117 नए नगर निकायों में आउटसोर्सिंग पर बम्पर बहाली होगी। नगर निकायों के नए कार्यालय के लिए भी करीब 1000 कर्मचारी आउटसोर्सिंग पर रखे जाएंगे। इसके अलावा नए नियुक्तियों में हजारों की संख्या सफाई कर्मचारियों की होगी। इसके अलावा नगर विकास एवं आवास विभाग ने सभी जिला पदाधिकारी, नगर आयुक्त और कार्यपालक पदाधिकारी को पत्र लिखकर इस बाबत आदेश जारी किया है कि हर हाल में इकतीस मार्च 2022 तक बहाली की प्रक्रिया पूरी कर लेने का निर्देश दिया गया है। बता दें कि एक सौ सत्रह नगर निकायों में खुलने वाले नए कार्यालय में IT boy, computer operator, tax collector, accountant और सफाई निरीक्षण के पद के लिए आउटसोर्सिंग पर बहाली होगी। और अंत की बड़ी खबर, पटना वीमेंस कॉलेज में 19 जुलाई से शुरू होगा ऑनलाइन एंट्रेंस टेस्ट। जी हां, पटना वीमेंस कॉलेज में नए सत्र के लिए ऑनलाइन फॉर्म भराया जा रहा है। कॉलेज की वेबसाइट पर शाम को ऑनलाइन एंट्रेंस टेस्ट का शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है। इसमें समय, तिथि और सवालों की संख्या शामिल है। नोटिस के मुताबिक 16 जुलाई से मॉक टेस्ट और 19 जुलाई से एंट्रेंस टेस्ट शुरू हो जाएंगे। सभी यूजी और एमसीए विषय के लिए ऑनलाइन एंट्रेंस टेस्ट लिया जाएगा। पिछले साल भी कॉलेज ने ऑनलाइन एग्जाम लिया था। छात्रों की सुविधा के लिए प्रत्येक विषय का मॉक टेस्ट भी लिया जाएगा। इससे छात्राओं को समझ आएगा कि कैसे एंट्रेंस में एग्जाम देना है। इसके बाद फाइनल एंट्रेंस टेस्ट भी होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सभी विषयों की परीक्षा 90 मिनट की होगी और 100 एमसीक्यू सवाल होंगे। एंट्रेंस टेस्ट साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह बजे तक होगा।